दोस्तों, देवरिया मामले के अंदर उत्तर प्रदेश की पुलिस ने एक बड़ा ही जबरदस्त खुलासा किया है और जो खुलासा उत्तर प्रदेश की पुलिस ने किया है उसके आने के बाद उन तमाम लोगों के मुंह पर एक जोरदार तमाचा लगने वाला है जो इस पूरी घटना को यादव वर्सेस ब्राह्मण करने की कोशिश कर रहे थे। कौन कर रहे थे ये बात आप लोग भली भांति जानते हैं। आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से देवरिया सदर के विधायक शलभमणि त्रिपाठी हो या तमाम हिंदूवादी संगठन हो या खुद उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक हो, इन तमाम लोगों के द्वारा किस तरीके से इस पूरी घटना को यादव वर्सेस ब्राह्मण करने की कोशिश की जा रही थी और ये तमाम लोग ब्राह्मणों का नेता बनने की कोशिश कर रहे थे। योगी आदित्यनाथ भी इस मामले के अंदर केवल जो दुबे परिवार है हॉस्पिटल के अंदर उन्हीं से मुलाकात करने गए, बाकी यादव परिवार भी पीड़ित है, उनसे किसी ने भी जो बीजेपी के नेता हैं या मंत्री हैं या सरकार के कोई सदस्य हैं उन्होंने मुलाकात नहीं की है। लेकिन दोस्तों, अब उत्तर प्रदेश की पुलिस ने जो खुलासा किया है वो बड़ा ही चौंकाने वाला है और इन तमाम लोगों के मुंह पर एक जोरदार तमाचा मारने वाला है। उत्तर प्रदेश की पुलिस ने मुख्य आरोपी इस पूरे मामले के अंदर एक ब्राह्मण जाति से आने वाले व्यक्ति को बनाया है जिसका नाम है नवनाथ मिश्रा, जो बताया जा रहा है कि Prem Chand yadav के ड्राइवर थे। और उत्तर प्रदेश की पुलिस का यह कहना है कि जब नवनाथ मिश्रा ने देखा कि उनके मालिक Prem Chand yadav अब इस दुनिया में नहीं रहे, तो नवनाथ मिश्रा ने जो अपनी लाइसेंसी बंदूक है उसको निकाला और उस बंदूक से कई राउंड की फायरिंग की दुबे परिवार के ऊपर, जिससे Satyaprakash Dubey और उनके परिवार के सदस्यों की मौत हो गई। तो उत्तर प्रदेश की पुलिस ने इस पूरे घटना में मुख्य आरोपी नवनाथ मिश्रा को बताया है जो कि ब्राह्मण जाति से आते हैं। हालांकि जो नवनाथ मिश्रा की पत्नी है उनका कहना है कि उस दिन नवनाथ मिश्रा अपने घर में सो रहे थे, तो आखिर वो इस घटना को अंजाम कैसे दे सकते हैं। लेकिन इसके विपरीत उत्तर प्रदेश की पुलिस की अलग थ्योरी है। चूंकि पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच की है इसीलिए पुलिस के ऊपर भरोसा करना चाहिए और लोग करते भी हैं। तो अगर पुलिस की माने, और ऐसा भी नहीं है कि उत्तर प्रदेश के अंदर अभी अखिलेश यादव की सरकार है जिससे कि यादव समाज के लोग पुलिस के ऊपर दबाव बना सकते हैं, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सरकार भी योगी आदित्यनाथ की है, ब्राह्मणों के समर्थन वाली सरकार है और किसी भी तरीके से यादव समाज का व्यक्ति उत्तर प्रदेश की पुलिस के ऊपर दबाव नहीं बना सकता है। इसके बावजूद उत्तर प्रदेश की पुलिस ने मुख्य आरोपी नवनाथ मिश्रा यानी कि ब्राह्मण जाति से आने वाले व्यक्ति को बनाया है। तो साफ साफ इस पूरे मामले के अंदर कहा जा सकता है कि दुबे परिवार जो कि ब्राह्मण जाति से आता है उसके ऊपर हमला करने वाला कोई अन्य नहीं था, कोई दूसरा नहीं था, स्वयं ब्राह्मण जाति से आने वाला नवनाथ मिश्रा ही था, जो कि Prem Chand yadav का ड्राइवर था। तो इस पूरी घटना को यादव वर्सेस ब्राह्मण करने की बजाय, जो कि मैं बार-बार कह रहा था कि यह घटना यादव वर्सेस ब्राह्मण की नहीं है, बल्कि दो परिवारों के बीच में एक जमीनी विवाद है और ऐसे विवाद उत्तर प्रदेश के लगभग हर घर में आपको देखने को मिल जाएंगे। ये तो दो विभिन्न जातियों के परिवार थे, इस तरह की घटनाएं एक ही परिवार के दो भाइयों में भी हो जाती है। एक भाई दूसरे भाई की जान ले लेता है जमीन के चक्कर में। तो यहाँ पर तो दो भिन्न भिन्न जातियों के लोग थे, तो इसीलिए इस पूरी घटना को जो भी लोग यादव वर्सेस ब्राह्मण करने की कोशिश कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो लोग इस पूरी घटना के जरिए अपनी राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं। इस पूरी घटना में तमाम जो ब्राह्मण जाति के संगठन हैं, तमाम जो सवर्ण जाति के संगठन हैं, राजपूतों के संगठन, करणी सेना, चाहे हिंदूवादी संगठन, ये सारे के सारे लोग दुबे परिवार के समर्थन में पहुंचे थे। शलभ मणि त्रिपाठी भी दुबे परिवार के समर्थन में पहुंचे थे। तो ये सारे के सारे लोग कोई अपना संगठन को चमकाना चाहता है जिससे कि उनको अच्छी खासी फंडिंग मिल सके, कोई ब्राह्मणों का एक छत्र नेता बनना चाहता है जिससे कि आने वाले चुनाव में उसको फायदा मिल सके। किसी को भी इस पूरी घटना में ना तो दुबे परिवार से कोई लेना देना है, ना उनके प्रति कोई संवेदना है। सिर्फ और सिर्फ इस पूरे मामले के अंदर ये लोग अपनी राजनीतिक रोटियां ही सेकना चाहते हैं। तो आप सभी लोगों से मेरी गुजारिश होगी कि इस वीडियो को जितना हो सके उतना ज्यादा आप लोग शेयर कीजिए, लोगों को मालूम चल सके कि इस पूरी घटना का जिम्मेदार मुख्य आरोपी अगर कोई है तो वो ब्राह्मण जाति से आने वाला व्यक्ति ही है। बाकी इस चैनल को आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यहाँ पर मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मैंने डाल दिया है। आपसे रिक्वेस्ट है कि वहां पर जाकर भी मुझे फॉलो कर लीजिए। बाकी मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।